नमो नमः। सच्चिदानन्दरूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नुमः। श्रीमद् भागवत महापुराण, प्रभु की लीला, प्रभु की भक्ति, प्रभु का ज्ञान, प्रभु का कीर्तन, वो प्रभु में हो जाइए। जब हम भागवत की कथा जो है, ये कथा से आपके हृदयाकाश में वो भक्ति प्रकट हो, आपके हृदयाकाश में ज्ञान प्रकट हो, आपके हृदयाकाश में ध्यान प्रकट हो और आप ध्यानमय हो जाओ, आप भक्तिमय हो जाओ, आप ज्ञानमय हो जाओ। यही मैं प्रभु से प्रार्थना करता हूँ। और ये जो कथा है श्रीमद् भागवत महापुराण, तो अपनी भारतीय संस्कृति की धरोहर है। और एक के बाद एक श्लोक हम ले रहे तो आज नौवां श्लोक लेते हैं। सुत उवाच। अभी जो आगे थे तो सौनक जी महाराज ने प्रश्न पूछे थे और सुत जी को पूछे थे। अभी सुत जी ऐसे बोल रहे हैं, सुत उवाच। मैं श्लोक पढ़ता हूं, फिर आगे हम देखते हैं। सुत उवाच प्रीतिः शौनक चित्ते ते यतो चस्मि विचार्य च सर्व सिद्धांत निष्पन्नम संसार भयनाशनम। देखो ये जो श्लोक है उनमें ये जो बातें हैं वो गहन है। तो हम गहन बातों को पहले सुनेंगे फिर सोचेंगे ऐसा। तो श्रवण करेंगे, फिर मनन करेंगे, फिर ध्यान करेंगे। अपना ऋषि मुनियों ने बताया कि श्रवण करो, आप श्रवण कर रहे, फिर मेरी बातों को मनन करना और फिर जो बातें आपको अच्छी लगे। देखो क्या होता है कि अच्छी अच्छी बातें अपने वो लेना है और जैसे लगता है तो इसको छोड़ देना है। तो प्रभु की बात मैं कर रहा हूँ, तो ये अच्छी बात को आप लीजिए। और आपका जो ये मैंने बताया कि आपका जो ये स्क्रीन है, जैसे टीवी का होने दो, टैबलेट का होने दो, फिर मोबाइल का होने दो, वो नैमिषारण्य है। जो नैमिषारण्य में क्या होता है कि जो ऋषि मुनि, आप भी एक ऋषि है, आप भी ऐसे समझ लो जो माताएं हैं तो ऐसे मत समझो कि ऐसा है, मगर आप भी एक पवित्र आत्मा है। और आप जो आपके हृदयाकाश में ये सुनने की जब इच्छा होती है, जब भावना होती है, जब वीडियो तो आता आएगा, पर आप उनको सुनेंगे तो समझना कि प्रभु की आप कर, आप पर कृपा है, तभी आप ये वीडियो देखेंगे और सुनेंगे। तो मैं आपको धन्यवाद भी देता हूं कि प्रभु की आप पर कृपा है। तो सुत जी ने कहा, देखो सौनक जी, तुम्हारे हृदय में भगवान का प्रेम है, तो वीडियो कौन देखेगा?
जिसको प्रभु के ऊपर प्रेम है। आजकल एक प्रश्न उठ जाता है, जब मेरा प्रैक्टिकल सत्संग प्रवचन होता है, जैसे मैं मंदिर में प्रवचन दिया, जैसे लोग इकट्ठे हुए मैंने प्रवचन दिए, तो लोग मुझे पूछते हैं कि गुरुजी आजकल लोगों को प्रभु पे इतनी श्रद्धा नहीं है, लोग प्रभु में इतने नहीं मानते हैं। तो मैं बोलता हूँ देखो उनकी चिंता मत करो, प्रभु को चिंता करने दो। आप में जो श्रद्धा है ना, तो आपके हृदय में भगवान का प्रेम है। इसलिए मैं विचार कर, सुत जी बोलते हैं मैं विचार करके तुम्हें संपूर्ण सिद्धांतों का निष्कर्ष सुनाता हूं, जो जन्म मृत्यु के भय का नाश कर देता है। देखो जन्म का जो भय है ना, सुनो, वो नहीं होता है। सुनो ऐसा क्योंकि आपको मालूम नहीं है, बेहोशी में आपने जन्म ले लिया है, मगर मृत्यु का जो भय है सुनो, तो वो हर एक को रहता है, उसको बोलते हैं अभिनिवेश। जैसे बड़े बड़े शास्त्र में लिखा है कि विद्वान भी रहेंगे तो उनको अभिनिवेश मीन्स मृत्यु का भय रहता है। मगर ये भागवत का जो परम अमृत है ना, वो मृत्यु का भय को निकाल देता है। जैसे अंधेरे में डर लगता है, मगर जैसे ही प्रकाश आ जाता है फिर वो डर चला जाता है। तो कोई भी भय होने दो, देखो फियर जो रहते हैं ना, मैं आपसे बोलता हूँ कितने भय होते हैं। तो पहले तो फियर ऑफ लॉस, आपके पास जो कुछ है वो चला जाएगा, जैसे धन है, हाँ, फिर जैसे रूप गुण गान है, वो फियर ऑफ लॉस रहता है कि ये ऐसा। फिर अपने जो लोग हैं, जैसे कि जैसे अभी पति है तो उसको पत्नी की चिंता रहती है, तो ये जो फियर ऑफ लॉस है वो हर एक के दिल में रहता है। फिर दूसरा जो भय रहता है कि क्या होगा, फियर ऑफ फ्यूचर, जो अनसर्टेनिटी है। तो अभी ऐसे मैंने एक कविता सुनी थी, वो गुजराती में थी, सुनो ऐसा, ओचिंतु कोई मने पूछे के केम छो, मीन्स ऐसे कोई आपको पूछे कि कैसे हो, तभी ओचिंतु जो था ना उसके बारे में बताता हूँ, अनसर्टेनिटी। तो देखो लाइफ में आप देखते हैं कि कल ये आदमी थी आज नहीं रहा, और आप देखते हैं कि उसके घर जन्म हुआ, तो जन्म मृत्यु की यात्रा चलती रहती है। तो ये जो यात्रा है जन्म और मृत्यु का भय को नाश कर देता है। कौन नाश करेगा? ये भागवत की जो परम कथा है वो ऐसे मैंने सुना है, मैंने बहुत से बड़े बड़े विद्वानों से वो भागवत की कथा सुनी है, और उनका जो कहना है कि ये जो भागवत की कथा है वो परमहंसों की संहिता है। ये जैसे जैसे भागवत आगे चलेगी और आप जैसे जैसे सुनते जाएंगे तो जैसे मूंग पानी में डालते हैं तो अपने आप अंकुरित होते हैं। इसलिए आप जैसे ये भागवत कथा सुनने मात्र से हो, ऐसे नहीं कि आपको कुछ जप करो, करे तो अच्छा है ऐसा, मगर सुनने मात्र से आपके हृदयाकाश में, आपके मन में प्रभु के प्रति प्रेम जागृत हो जाएगा। बाद में जब प्रेम जागृत होता है तो हम लोग जिसके प्रति प्रेम है उसका चिंतन करते हैं, तो प्रभु का चिंतन अपने आप होगा।
जब चिंतन होता है तो ध्यान होता है तो तत् देखो देश बंध चित्त से धारणा। पहले तो आपने भगवान का प्रेम हो गया तो मैं उसे धारणा बोलता हूँ। फिर आगे जैसे जैसे आप चलेंगे तो वो चिंतन चलेगा, प्रेम होगा बार बार, तो उसको ध्यान बोलूंगा। तत्र प्रत्येकता नता ध्यानम, वो प्रभु की बात वो याद आएगी, वो जैसे ही रहेगा। चलो एक वीडियो देख लेते हैं। आप जो ये वीडियो मैं बना रहा हूं ना आप लोगों के लिए और प्रभु की आज्ञा से है। देखो प्रभु का दो अर्थ होता है, एक प्रभु जो है वो माँ प्रभु है ऐसा, और दूसरा है तो वो जगत पिता प्रभु है। तो माँ और पिता दोनों प्रभु की कृपा से ये वीडियो में बना रहा हूँ। और भगवान का जो है गुणगान गाएंगे तो तुम्हारे तुम्हारे हृदय में भगवान का प्रेम है, तो आपके हृदय में किसका प्रेम है? देखो लोग मुझे बोलते हैं कि मुझे ये अच्छा लगता है, ये अच्छा लगता है। मैं किसके घर जाता हूँ, फिर जैसे आइसक्रीम की बात आती है तो लोग मुझे पूछते हैं गुरुजी आपको कौन सी फ्लेवर अच्छी है? तो मैं बताता हूँ मुझे आइसक्रीम अच्छी लगती है। फिर कौन सी फ्लेवर की दे दो। देखो टू ईट आइसक्रीम, जैसे आइसक्रीम खाना है वो अच्छी बात है, मगर कौन सी खाना है वो आपके ब्रेन के जो उसको मैं संस्कार बोलता हूँ, इंप्रेशन से। तो मैंने अपनी जो सारी इंप्रेशन को ऐसे गुजराती में तो बूस्ट डाला है, ऐसे I have removed all the impressions from my brain. अभी क्या होता है, मैं मेरे ऊपर है कि मुझे क्या अच्छा लगे, वो अच्छा लगने वाला I will decide. तो आपके जीवन में जैसे कोई अपमान करता है तो वो जो इम्प्रेशन है उसको पहुंच डालो। ये जो है ना, तो देखो reprogram your brain and mind and consciousness. तो इसलिए आपके हृदय में भगवान के प्रति प्रेम है। तो प्रेम जो रहता है, तो अभी हम लोग शंकर भगवान को भी याद कर देंगे। एक बार माता पार्वती जी ने पूछा कि प्रभु किधर है और कैसे प्रकट होते हैं, प्रभु किधर है और कैसे प्रकट होते हैं? तो प्रभु जी ने बताया शिव भगवान, देखो श्रावण महीना भी चल रहा है तो भोलेनाथ भोलेनाथ है। तो भोलेनाथ जी ने जो बताया, उन्होंने बताया हरि व्यापक सर्वत्र समाना। जो हरि है वो व्यापक है, सर्वत्र है और समान रूप से है। जैसे अभी आप जो भी पीते हैं, जैसे मैंने देखा है कि आजकल लोग चाय पीते हैं तो जैसे चाय का जैसे पहली आपने चुस्की लिया, जैसे पहला पहला गूंट लिया और लास्ट गूंट लिया, हाँ गरम में फर्क पड़ेगा पहले, मगर वो टेस्ट तो आके साथ में रहता है। यदि चाय पीते हो तो मुझे कोई बुरा नहीं लगता है, मगर मैं भी यही लोगों को बताता हूँ कि एक दिन मैंने, मेरी माँ मुझे ऐसे मैं ध्यान करके उठा तो एकदम मैं बहुत राजी था, एकदम राजी था। तो मेरी माँ ने पूछा अरे क्यों इतना राजी हो? तो मैंने बताया कि प्रभु ने मुझे एक और ज्ञान दिया।
तो बोलते कौन सा ज्ञान दिया भाई? तो मैंने बोला प्रभु ने बोला कि तुम व्यसन मुक्ति यज्ञ चलाओ। तो बोलते वो क्या है? तो मैंने बोला मैंने मुझे ध्यान में जो प्रकाश हुआ, जो ज्ञान हुआ, मैं तो मैंने एक, एक सूत्र बनाया, वो मैं बोलता हूँ, ऐसे आपको भी आनंद आ जाएगा। व्यसन मुक्ति ना आ यज्ञ मा आहुति आपो, ये यज्ञ चल रहा है, व्यसन मुक्ति यज्ञ चल रहा है। और चाय बीड़ी तमाकू छिकनी जैसे व्यसनों छोड़ो। और मेरे माँ ने बोला ये चाय को बीच में क्यों ऐसे घुसेड़ते हो, ऐसा चाय तो अभी माँ भी चाय पीती थी, सुनो। तो ऐसा मुझे आपसे प्रेम भाव है, तो मैं बोलता हूँ, मैंने माँ को समझाया कि देखो जो चाय है ना उसकी ज़रूरत नहीं है, और ये जो चाय है वो इम्प्रेशन है। देखो मैं आपसे बताता हूँ, थोड़ा आपको समझना है, ब्रेन में जो बात होती है उसको इम्प्रेशन बोलते हैं, उसको संस्कार भी बोल सकते हैं। फिर इम्प्रेशन जैसे धीरे धीरे आपके मन में आ जाएगी, सबकॉन्शियस माइंड में, तो उसी को हम संस्कार बोलेंगे। फिर चाय के बिना नहीं चलेगी, ऐसा बात है। फिर आपका स्वभाव क्या है, आनंद स्वरूप है। और कभी-कभी चाय न मिलने से आपको यदि आपके आनंद जो ऐसा कम हो जाता है तो फिर चाय को, चाय का इतना महत्व मत दो ऐसा। तो कहने का मतलब ये जो आपसे मैं बता रहा हूँ, अच्छी अच्छी बातें बहुत है जीवन में। तो चलो श्लोक को फिर से सुनते हैं और फिर हम आगे चलते हैं। सुत उवाच प्रीतिः शौनक चित्ते ते यतो चस्मि विचार्य च सर्वसिद्धांत निष्पन्नम संसार भयनाशनम। आपके हृदय में से सब प्रकार के फियर चले जाए, आप समझ रहे हैं ऐसा? तो ऐसा ज्ञान मैं आपको दे रहा हूं। तो ये जो फियर क्या है, तो मैं एक श्लोक ऐसे आपको ऐसे बता रहा हूं कि be fearless and light life will be limitless. अभयं कुरु सन्नः कुरु प्रजाभ्यो। अभी भागवत है, यदि सत्संग में कीर्तन नहीं किया तो क्या फर्क पड़ता है? तो बोलते बहुत फर्क पड़ जाता है। तो कीर्तन तो करना ही रहेगा। तो चलो एक मिनट के लिए कीर्तन करते हैं। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, बोलिए। hare Krishna hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे। आप बोलिए, क्योंकि क्या होता है कीर्तन से मैं बार बार कीर्तन की बात करता हूँ, तो एक और कीर्तन कर लेते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो सदगुरु वासुदेवाय, वासुदेवाय, ओम नमो नारायणाय।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आप मंत्रोच्चार कीजिए, मंत्र से आपके जीवन में परिवर्तन होगा, आपका जो मन है वो शांत होगा और हृदय में प्रभु की भक्ति प्रकट होगी और आपके सब भय है वो आपके दूर चले जाए। चलो मैं आपको आशीर्वाद देता हूँ। जब आशीर्वाद देता हूँ तो ऐसे मत समझना कि ये जो आपको सामने दिख रहा है ना वो भाई गुरुजी आशीर्वाद दे रहे हैं, ऐसे मत समझिए। समझिए कि आपके गुरु महाराज, आपके इष्ट देव आशीर्वाद दे रहे हैं और ये जो सामने गुरुजी जो बोल रहे हैं ना वो तो एक ऐसा उनका भाव है और मेरा शब्द है। आपका शुभ हो, आपका कल्याण हो, आपका मंगल हो, आपके जीवन में से सर्व प्रकार के भय निवृत्त हो जाओ, निवृत्त हो जाओ, निवृत्त हो जाओ। आपका शुभ हो, कल्याण हो, मंगल हो। मेरे साथ बोलिए, बोल सकते हैं तो। आनंद में रहो, मौज में रहो, हर हाल में खुश रहो। Enjoy every moment of the life.